हमारे चैनल साइन्स एंड नॉलज उर्दू हिंदी में आपका स्वागत है ये सैंसंग की सबसे सस्ती नई पीडी के स्मार्टफोन में से एक होगा सैंसंग बजट गेलक्सी A06 को रिलीज करने की तैयारी कर रहा है सैंसंग जल्द ही अपना नवीनतम बजट स्मार्टफोन गेलक्सी A06 पेश करेगा लेकिन डिवाइस को पहले से ही गिजनेक्स्ट रिसोर्स के सहयोग से जाने माने इंसाइड स्टीव हेमस्टोफर, ओन लीक्स, द्वारा प्रकाशित उच्च गुणवत्ता वाले रैंडर में देखा जा सकता है उपस्थिती के मामले में गेलक्सी A06 वर्तमान पीडी के मॉडल गेलक्सी A05 से काफी अलग नहीं होगा कम से कम कमपनी ने स्क्रीन को टेड्रॉप कटाउट के साथ रखने का फैसला किया है और दोहरे कैमरे में कोई विशेश द्रिश्य परिवर्तन नहीं हुआ है आगामी सैमसंग गेलक्सी A06 स्मार्टफोन के रैंडर ओनलाइन लीक हो गए है नया गेलक्सी A06 मौडल सिगनेचर की आइलेंड डिजाइन में पिछले साल के A05 की जगह लेगा जिसमें USB-C पोर्ट और 5000 मिलियंपियर की बैटरी होगी डिवाइस को पहले ही FCC, SIRIM, BIS, Wi-Fi Alliance और अन्य सहित लगभग सभी आवशक प्रमान पत्र मिल चुके हैं गिजमो से चिना के अनुसार, जाने माने इंसाइडर ओनलीक्स का हवाला देते हुए गेलक्सी A06 में एक फ्लैट फ्रेम होगा और सिगनेचर की आइलेंड डिजाइन एलिमेंट होगा जो इस साल के गेलक्सी A स्मार्टफोन की खासियत है, जो दाई और एकी कृत है वॉल्यूम कंट्रोल बटन और बिल्ट इन फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ पावर बटन भी वही स्थित होंगे बैक पैनल पर आप दो लंबवत व्यवस्थित कैमरा मोड्यूल और एक LED फ्लैश देख सकते हैं सामने की तरफ, Galaxy A06 में, यू, अक्षर के आकार में टेरड्रॉप आकार के कटाउट के साथ एक Infinity-U डिस्पले होगा USB-C पोर्ट, 3.5 mm हेटफोन जैक और स्पीकर ग्रिल निचले पैनल पर स्थित है Onleaks ने स्मार्टफोन को काले रंग में दिखाया उमीद है कि स्मार्टफोन में 6.7 इंच का बड़ा डिस्पले होगा जो संभवता है HD जोड रिजोल्यूशन वाला होगा और इसका माप 167.3 x 77.9 x 8, 0 mm होगा इस बीच, Geekbench लिस्टिंग संभावित Mediatek Helio G85 प्रोसेसर और 6 GB RAM की ओर इशारा करती है हाला कि लौँच के समय अन्य कॉन्फिग्रेशन उपलब्ध हो सकते हैं Galaxy A06 का माप 167.3 x 77.9 x 8 mm होगा स्मार्टफोन में पावर बटन में एक फिंगर प्रिंट स्कैनर, एक USB-C पोर्ट और एक मानक हेड़फोन जैक होगा स्मार्टफोन इस साथ सितंबर से अक्टूबर के बीच लौँच किया जाएगा और इसकी कीमत लगभग 160 हर अमेरिकी डॉलर होगी तो अधिक तकनीकी समाचार और अपडेट के लिए कृपिया बने रहें और हमारे चैनल साइन्स एंड नौलेज उर्दू हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूले अगली बार मिलते हैं अलविदा झाल झाल